हेलो दोस्तों, मैं आपका दोस्त हाजिर हूँ फिर से एक नए वीडियो के साथ में। दोस्तों, आप इस वीडियो में बात करेंगे IC engine से रिलेटेड interview में पूछे जाने वाले कुछ क्वेश्चन और answer के बारे में। इससे पहले मैं आपको एक चीज़ ये बता दूं कि मैं यहाँ पे डिस्क्रिप्शन में अपने Blog का लिंक दे दूंगा, आप चाहें तो मेरे Blog पे जा सकते हैं, जहाँ पे आपको interview से रिलेटेड और भी ढेर सारे क्वेश्चन और answer मिल जाएंगे। तो आइए शुरू करते हैं। तो हमारा जो सबसे पहला क्वेश्चन है वो है both 4 and 2 stroke engine inject fuel shortly before TDC, यानी कि टॉप डेड सेंटर, यानी कि जो 4 स्ट्रोक और 2 स्ट्रोक इंजन होता है, क्या वो जब उसका पिस्टन, जो ये पिस्टन है, जब ये टॉप डेड सेंटर पे पहुंचने से पहले ही फ्यूल को इंजेक्ट कर देता है? इसका Answer आपको ट्रू और फॉल्स में देना है। इससे पहले मैं आपको एक चीज़ ये बता दूं कि मैं चाहूंगा कि आप इन सबके Answer जो है कमेंट बॉक्स में कमेंट करके दें, ताकि आपको भी ये चीज़ कंफर्म हो जाए कि आपको इनके बारे में कितना पता है और कितना सीखने की और ज़्यादा ज़रूरत है। तो इसका जो Answer है वो है फॉल्स, यानी कि ऐसा नहीं होता है। Now second, a two stroke engine require one full rotation of the crankshaft per combustion cycle, यानी कि जो हमारा टू स्ट्रोक इंजन होता है, क्या एक कंबक्शन साइकिल के लिए जो ये हमारा क्रैंकशाफ्ट है इसको एक फुल रोटेशन की रिक्वायरमेंट होती है अथवा नहीं? तो इसका भी जवाब आपको ट्रू या फॉल्स में देना है। तो इसका जो Answer होगा वो है ट्रू, यानी कि जो हमारा टू स्ट्रोक इंजन है उसके कंबक्शन साइकिल के लिए जो क्रैंकशाफ्ट है उसकी एक फुल रोटेशन की रिक्वायरमेंट पड़ती है। Now next question, an engine stroke is measured from dash dash dash, यानी कि जो हमारा इंजन का स्ट्रोक होता है, यानी कि ये जो हमारा पिस्टन है, इसमें अगर हमें इस इंजन का हमें स्ट्रोक मेजर करना है तो वो हम कैसे करेंगे? Top dead centre to bottom dead centre, crankshaft to camshaft, और जो थर्ड ऑप्शन है वो है cylinder head to camshaft. तो दोस्तों I hope कि जो लोग इंजन से रिलेटेड topic कवर कर चुके होंगे उनको इन सारे क्वेश्चन के बारे में पता होगा। तो इसका जो Answer है वो है first, top dead top dead centre, यानी कि TDC to bottom dead centre, BDC. Now next question, black smoke in the exhaust indicate the engine is burning. जो जब हमारा इंजन जो है वो ब्लैक धुआं जो है यानी कि ब्लैक स्मोक छोड़ता है तो इसका मतलब क्या होता है? जो ऑप्शन है वो है, फर्स्ट ऑप्शन है lubrication oil, too much air, too much fuel, too little fuel, यानी कि आपको ये बताना है कि इसमें से कौन सा Answer जो है वो सही है। तो इसका जो Answer है वो है too much fuel.
Now next, now next question, engine cooling water is also known as. Engine cooling water जो होता है उसको हम दूसरे किस नाम से जानते हैं? तो आपको यहाँ पे चार ऑप्शन दिए हुए हैं। इन चार ऑप्शन में से एक ऑप्शन चूज करना है कि इंजन कूलिंग वाटर का जो सेकंड नाम है उसको हम किस नाम से जानते हैं। तो जो पहला ऑप्शन है वो है जंपर वाटर, सेकंड ऑप्शन है ट्राउजर वाटर, थर्ड ऑप्शन है जैकेट वाटर और फोर्थ जो ऑप्शन है वो है टी शर्ट वाटर। तो इसका जो सही जवाब है वो है थर्ड ऑप्शन, यानी कि जैकेट वाटर के नाम से इंजन कूलिंग वाटर को हम जानते हैं। Now next, an alternator is use to charge the engine battery and provide power to electrical system when the engine is running, यानी कि जो इंजन में अल्टरनेटर का यूज होता है उसका यूज क्या बैटरी को चार्ज करने के लिए करते हैं और साथ ही साथ जो इलेक्ट्रिकल सिस्टम प्रोवाइड किया गया होता है उसको पावर भी दिया जाता है। तो इसका आंसर आपको ट्रू और फॉल्स में देना है। तो इसका जो आंसर है वो है ट्रू। जी हाँ, अल्टरनेटर का यूज बैटरी को तो चार्ज करने के लिए किया ही जाता है, साथ ही साथ जो इलेक्ट्रिकल सिस्टम प्रोवाइड किया गया होता है फोर व्हीलर में उसको हम पावर देने के लिए भी करते हैं। Now next question, identify this component, यानी कि ये जो पिक दे रखी है ये किस चीज की पिक है? क्या ये कैमशाफ्ट है, क्या ये पिस्टन है, जो थर्ड ऑप्शन है वो है क्रैंकशाफ्ट और जो फोर्थ ऑप्शन है वो है वाल्व। तो इसको आपको आइडेंटिफाई करना है कि ये किस चीज की पिक है। तो इसका जो आंसर है वो है piston. Now next question, identify this component, यानी कि ये जो पिक दे रखी है ये किस चीज की पिक है, इसको आपको आइडेंटिफाई करना है। इसके जो ऑप्शन है वो है कैम, पिस्टन, वाल्व या फिर रॉकर आर्म, यानी कि इसमें कौन सा ऑप्शन जो है वो इस पिक के लिए सही है। तो इसका जो आंसर है वो है रॉकर आर्म। ये जो है वो रॉकर आर्म होता है। Now next question, which of these is not a main engine component, choose one, यानी कि ये जो चार ऑप्शन दिए हुए हैं इसमें से कौन सा इंजन का मेन कंपोनेंट नहीं है। जो ऑप्शन है उसमें हमारा सबसे पहला ऑप्शन है क्रैंकशाफ्ट, फिर कैम या कैमशाफ्ट, क्रैंकशाफ्ट। इन चारों में से आपके हिसाब से कौन सा आंसर सही होगा वो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके हमें जरूर बताएं। तो इसका जो मेन आंसर है वो है क्रैंकशाफ्ट, यानी कि क्रैंकशाफ्ट जो है वो इंजन का मेन पार्ट नहीं होता है। Now next question, white smoke in the exhaust indicate, यानी कि अगर मान लीजिए इंजन जो है वो व्हाइट स्मोक छोड़ता है तो इसका क्या मतलब होता है, यानी कि ये किस चीज को इंडिकेट करता है।
तो इसके जो ऑप्शन है वो है, फर्स्ट ऑप्शन है water in the combustion space, second option है too little air and too much fuel use for combustion, and जो थर्ड ऑप्शन है वो है too much air and not enough fuel use for combustion. तो इसका जो Answer है वो होगा too much air and not enough fuel use for combustion. इसकी वजह से हमारा जो इंजन है वो व्हाइट स्मोक छोड़ता है। Now next, four stroke engine is more efficient than a two stroke engine, यानी कि जो फोर स्ट्रोक इंजन होता है वो ज़्यादा ही एफिशिएंट होता है टू स्ट्रोक इंजन से। इसका Answer आपको ट्रू और फॉल्स में देना है। तो इसका जो Answer है वो है ट्रू। जी हाँ, ये सही है। जो फोर स्ट्रोक इंजन होता है उसकी एफिशिएंसी ज़्यादा होती है टू स्ट्रोक इंजन से। Now next question, blue smoke in the exhaust indicate that the engine is burning lubrication, यानी कि जब हमारा इंजन जो है वो ब्लू स्मोक छोड़ता है तो इसका मतलब क्या ये होता है कि लुब्रिकेशन ऑयल जो है वो कुछ ज़्यादा ही बर्न हो रहा है। तो इसका जो Answer है वो है ट्रू, ये सही है। जब इंजन जो है वो ब्लू स्मोक छोड़ता है तो इसका मतलब ये हो गया कि जो लुब्रिकेशन ऑयल है वो कुछ ज़्यादा ही बर्न हो रहा है। Now next question, identify the component. ये जो पिक दी हुई है ये किस चीज की है वो आपको आइडेंटिफाई करना है। उसके जो चार ऑप्शन है उसमें पहला ऑप्शन है क्रैंकशाफ्ट, पिस्टन, थर्ड ऑप्शन है कैमशाफ्ट और फोर्थ जो ऑप्शन है वो है क्रैंकशाफ्ट। तो इसमें से आपको सही Answer चूज करना है। तो इसका जो सही Answer है वो है थर्ड ऑप्शन, यानी कि camshaft. Now next, put these combustion cycle stage in the correct order, arrange the following in the correct sequence. यानी कि ये जो चार ऑप्शन दिए हुए हैं इनको इनके हिसाब से सही तरीके से अरेंज करना है। यानी कि इन चारों ऑप्शन में नंबर एक पे कौन सा ऑप्शन आएगा, नंबर टू पे कौन सा ऑप्शन आएगा, उसके बाद थ्री और फोर्थ पे कौन सा ऑप्शन आएगा। तो जैसा कि हम सभी जानते हैं कि जब कभी इंजन जो है वो रोटेट होता है यानी कि वर्क करना स्टार्ट करता है तो उसके चार स्टेज होते हैं। तो उन्हीं में से इन चारों स्टेज को जो है आपको फाइंड आउट करना है। तो इसमें जो सबसे पहला स्टेज होता है वो है शक, यानी कि सबसे पहले सक्शन होता है। उसके बाद जो सेकेंड स्टेप आएगा वो आएगा स्क्वीज, उसके बाद जो थर्ड ऑप्शन आएगा वो है बैंग और जो फोर्थ ऑप्शन है वो है ब्लो। अगर मैं आपको सिंपल लैंग्वेज में समझाने की कोशिश करूं तो सबसे पहले होता है सक्शन, यानी कि हमारा जो इंजन है वो फ्यूल और एयर का सक्शन करता है।
फिर उसके बाद उसको कंप्रेस करता है। कंप्रेस करने के बाद वहां पे पावर स्ट्रोक या फिर हम बोल सकते हैं कि इग्निशन स्ट्रोक होता है। और जो फोर्थ ऑप्शन होता है वो है एग्जॉस्ट होता है, यानी कि इसके अंदर जो बर्निंग गैसेस होती हैं वो यहाँ से बाहर की जाती हैं। नाउ नेक्स्ट, अगला जो क्वेश्चन है वो है turbocharger can be use on both petrol and diesel engine. जो टर्बोचार्जर होता है उसका यूज पेट्रोल और डीजल इंजन दोनों में किया जाता है। इसका Answer आपको ट्रू और फॉल्स में देना है। तो इसका जो Answer होगा वो होगा ट्रू। जी हाँ, टर्बोचार्जर का यूज पेट्रोल और डीजल इंजन दोनों में करते हैं। Now next, starter motor engage with the flywheel when the engine start engage with the flywheel when the engine is in operation. यानी कि जो स्टार्टर मोटर होता है वो फ्लाईव्हील के साथ में एंगेज होता है जब हमारा इंजन जो है वो स्टार्ट होता है, और साथ ही साथ जब इंजन जो है ऑपरेशन में आ जाता है क्या तब भी फ्लाईव्हील के साथ में स्टार्टर मोटर एंगेज रहता है? इसका Answer आपको ट्रू या फॉल्स में देना है। तो इसका जो Answer होगा वो है फॉल्स, ऐसा नहीं होता है। Now next, lubrication oil has the following purpose, यानी कि इंजन में जो लुब्रिकेशन ऑयल यूज होता है उसका क्या पर्पज होता है। तो इसके जो चार ऑप्शन दिए हुए हैं वो ये हैं। ऑप्शन नंबर वन है लुब्रिकेट करना, ऑप्शन नंबर दो है प्रीहीट, ऑप्शन नंबर थ्री है कंबक्शन एंड ऑप्शन नंबर फोर है वो है कूल। तो आपको इन चारों में से कोई भी दो ऑप्शन चूज करने हैं कि जो लुब्रिकेशन ऑयल इंजन में यूज होता है उसका क्या पर्पज होता है। तो इसका जो सही Answer है वो है ऑप्शन नंबर वन लुब्रिकेट करना एंड ऑप्शन नंबर फोर कूल करना। Now next, identify the component, यानी कि ये जो पिक दे रखी है आपको इन चार ऑप्शन में से आइडेंटिफाई करना है कि कौन सा ऑप्शन इसके लिए सही होगा। तो इसकी जो ऑप्शन है, ऑप्शन नंबर वन है प्लेन बेयरिंग, ऑप्शन नंबर दो है पिस्टन एंड ऑप्शन नंबर थ्री है कैमशाफ्ट एंड ऑप्शन नंबर जो फोर्थ है वो है क्रैंकशाफ्ट। तो इसका जो सही Answer है, मैं चाहूंगा कि आप इन सभी क्वेश्चन के Answer एक बार कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताएं। तो इसका जो सही Answer है वो है plain bearing. Now next, which of the following response are true, यानी कि ये जो आपके ऑप्शन दिए हुए हैं इसमें से कौन सा जो ऑप्शन है वो सही है, आपको ये आइडेंटिफाई करना है। तो जो ऑप्शन है वो है diesel engine are compression ignition engine, second option है petrol engine are compression ignition engine and third option है petrol engine are spark ignition engine. तो इसका जो सही ऑप्शन होगा वो होगा ऑप्शन नंबर वन और थर्ड, यानी कि जो डीजल इंजन होता है वो कंप्रेशन इग्निशन इंजन होता है और जो थर्ड ऑप्शन है वो है पेट्रोल इंजन जो होता है वो स्पार्क इग्निशन इंजन होता है।
Now next, identify the component, यानी कि ये जो पिक दे रखी है आपको इन ऑप्शन में से चूज करना है कि ये किस चीज की पिक है। जो इसके ऑप्शन है वो है पिस्टन, कैमशाफ्ट, क्रैंकशाफ्ट और कॉलमशाफ्ट। तो इसका जो सही Answer है वो है क्रैंकशाफ्ट, यानी कि ये जो पिक है वो है क्रैंकशाफ्ट की है। Now next, which of these are essential stage for all combustion cycle, यानी कि जब हमारा इंजन जो है वो स्टार्ट होता है तो उसके जैसा कि हम सभी जानते हैं चार स्टेज होते हैं, तो वो उन चारों स्टेज को आप इस, आपको इसमें से सेलेक्ट करने हैं। तो जो पहला ऑप्शन है वो है कंप्रेशन, सेकेंड ऑप्शन है एग्जॉस्ट, थर्ड ऑप्शन है इग्निशन, फोर्थ ऑप्शन है सक्शन, फाइव फिफ्थ ऑप्शन जो है वो है एक्सपल्सन एंड जो सिक्स ऑप्शन है वो है डिस्टिलेशन। तो इसमें से चार ऑप्शन आपको चूज करने हैं। तो इसके जो Answer होंगे वो है ऑप्शन नंबर फोर्थ सक्शन, फिर आता है option number one compression, option number third ignition and option number two exhaust. तो इस तरीके से आपके ये Answer सही होंगे। I hope दोस्तों आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो इस वीडियो को लाइक जरूर करें। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ, तब तक के लिए गुड बाय।